Hello everyone, Welcome to Star IQ Star IQ के वीडियो प्लाटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज अज 16 सेप्टमबर और 16 सेप्टमबर 2022 के हर्याना करेंट अफेर इस वीडियो में हम जानने वाले हैं अगर आपने अभी तक Star IQ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा अपने दोस्तों को भी शेर कीजिएगा और टेलिग्राम चैनल है Star IQ Education उसे भी जुरूर जोइन कर लेना दोस्तों कल आपसे एक सवाल पूछा था उसका सही जवाब क्या होगा कि in which year was the Olympic symbol design Olympic symbol design किया गया था 1912 के अंदर यानि कि option number B ठीक रहेगा Olympic symbol of five rings on a white field was designed by P.D. Court-Bretton in 1912 और यह याद रखिएगा जो आपकी five ring जो है ना आपकी five continents को जो है रिप्रेजेंट करती है और Olympic day कब मनाते हो आप लोग 23 जुलाई को मनाते हो Olympic हर 4 सालों बाद होते हैं जैसे अब recently Tokyo वाला हुआ था और अब आने वाले Olympic आप लोगों को साइद याद होंगे 2024 के अंदर हो रहे हैं Paris के अंदर 2028 के हो रहे हैं Los Angeles Los Angeles को आप लोग Hollywood City के नाम से जाना करते हैं जैसे इंडिया में Hollywood City मुंबई है इसके अलावा 2022 के होंगे ब्रिस बेन के अंदर ठीक है तो ये पॉइंट आप लोगों को जुरूर याद रहने चीए आज का पहला current affair क्या है कि हर्याना के मुखे मंत्री ने स्तत विकास पर हाल ही में आयोजित बैटक की अध्यक्स्ता की है उन्होंने कहा कि नीती आयोग के निर्देशा अनुसार सभी विभाग रैंकिंग में सुधार करे और इसके लिए parameter अनुसार ही काम करे ताकि स्तत विकास लक्षे हर्याना किस वर्स को हासिल कर सके तो इस सवाल का सही अन्सुर है का साल 2030 सर क्या है थोड़ा सा लेंटी सवाल दिख रहा है पूरा समझाईए ना समझाते हैं देखो पहली बात यह है कि हर्याना के मुखे मंत्री ने स्तत विकास पर रिसेंटली एक बैटक लिये सर होता क्या है स्तत विकास इसको आप इंगलिस में कहते है Sustainable Development Goal नीती आयोग के थूँ जो है ना इंडिया के अंदर साल 2018 से स्तत विकास लक्षे के लिए एक parameter दिया जाता है जो हर साल अलग-अलग राज्यों को अलग-अलग ranking दी जाती है जैसे मैं आपको last year तक ही बात करूँ तो हर्याना को 67 marks मिले थे इसमें 57 थे और 57 से 10 marks बढ़के 57 से 67 पे हम लोग आगे थे best राज्ये इसके अंदर था केरल और सबसे जो worst state था वो था बिहार इसमें ये जो स्तत विकास लक्षे के अगर बात करते हो आप लोग इसके total जो है आपके 17 goal है आपको ये पता होने चीए जैसे कि no poverty की बात करते हो कि बारत के सभी राज्ये के अंदर सभी छेत्रों में गरीबी खतम कर दी जाए कहीं न कहीं अच्छा भुकमरी को खतम कर दिया जाए health है वो सब की बहुत अच्छी हो education में quality बढ़ जाए gender equality हो ये बहुत important बात है male और female का जो finance है वो equal होना चीए clean water होना चीए ये बहुत जरूरी है sanitization का एक proper way मिलना चीए इसके अलावा affordable energy होनी चीए clean energy clean energy का मतलब है solar energy पे तोड़ा focus करो आप लोग ठीक है इसके अलावा decent work and economic growth होनी चीए industry innovation और infrastructure में growth हो पाए इसके अलावा जो inequalities हो रही है बेदभाव जो है ना उसको कैसे ने कैसे कम किया जाए reduce किया जाए sustainable cities and communities की अगर बात की जाए तो sustainable में अस्तत्विकास किया जाए सहरों का इसके अलावा responsible consumption होने चीए इसके अलावा climate action जो प्रयावर्ण पर आपका change हो रहा है इस पे भी action लिया जा सके life below water ऐसा नहीं कि life above water पे काम किया जाए life below water है इनके लिये भी विशेश तोर पे ध्यान दिया जाए life on land जमीन पे जो रह रहे हैं उन पे भी जसे पक्षी हुए paid हुए इनके लिये भी equally जो है ध्यान रखा जाए peace है, justice है, ये थोड़े strong होने चीए institution अच्छा होना चीए शान्ती होना चीए, न्याय विवस्ता बढ़िया हो partnership for the goals कोई nation आपस में जो ना partnership कर सकता है, ये sustainable goal जो ना साल 2015 के अंदर start किये गए थे by you know, इसका mission बस इतना ही था, जो मैंने आपको सबी बताए कि आपके planet के उपर जो है ना वो थोड़ी शी शान्ती रहे, खुशहाली रहे 2015 में start किये गए थे और उसका target रखा था, साल 2030 तक जो ना, इनको 100% achieve कर लिया जाए, और अब आप इस सवाल को पढ़ियेगा, कि एक बैटक होई इस बैटक के अंदर हर्याना के CM ने जितने भी department है, इनको ये निर्देश दिये है, कि जो ये parameter है, जो मैंने 17 goal बताए, इसी के according सारे department काम करे, जो जो इनके parameter है, ताकि हर्याना भी साल 2030 तक जो है ना, ये SDG की ranking को हासिल कर सके, निती का आपको पता होना चीए, निती को आप लोग में, और इसके अलावा, निती का full form आपको पता होना चीए, National Institution for Transforming India है, निती के अद्यक्स कोन है, पधान मंत्री ही होते हैं, निती के उपाद्यक्स अभी recently तीसरे बने हैं, सुमन के बेरी, पहले थे अरविंद गांत, ये तीसरे उपाद्यक्स बने हैं, पहले उपाद्यक्स अरविंद पनगडिया, दूसरे उपाद्यक्स राजियुकुमार, और तीसरे बने हैं सुमन के बेरी, ठीक है, चलिए, अगला किस्तन आपको पढ़ाते हैं, तो क्या रहेगा, जीरो बजट खेती को लेके हर्याना सरकार किस राज्यक के साथ मन्थन करने जा रही है, तो जीरो बजट खेती को लेके हर्याना सरकार गुजरात राज्यक के साथ मन्थन करने जा रही है, क्या होती है, जीरो बजट केती, जीरो बजट केती का मतलब है प्राकरती खेती, गाए अधारित केती यहीं, जैसे गोबर से जो यह जए जिन किए जाते, खाद यूज किए जाते हैं सरीक फटीलाइजर और खाद में क्या डिफ्र聯स है बला? मतलब एक तो हती यह fertilizer जिसको आप लोग उर्वर कहते हैं खाद को इंगलिस में manure कहते हैं मतलब fertilizer और manure में difference तो देखो fertilizer जो होते हैं वो आपकी फसल के लिए होते हैं मतलब आपकी जो crop है उसका production बढ़ाएंगे और जो खाद होती है वो आपकी जमीन के लिए होते हैं इसको याद रखना और खेती को इस विदी में लागत बहुत का माती क्यों फर्टिलाइजर वगरा तो लगाने नहीं होते हैं कहीं पे तो natural चीजों का यूज करते हैं तो इसमें कोई raw material का खर्चा बहुत कम आता है गोबर की खाथ से ही जर्णली जो ने इस प्रघार की खेती को किया जाता है गुजरात के जो राजे पाल हूँ हर्याना की ही है आपको जाइद पता होगा हर्याना के पानीपसे कुर्चेतर विस्टविधाले से उन्होंने देश में गुरुकुल की भूमी का निभारा है जिले के गाओं कैंथला में गुरुकुल कुरुचेतर की 180 एकड भूमी पर गन्ना सबजी फलों की खेती की जा रही है और इसके अलावा दूसरे राज्ये भी यहां इस वाले प्रोजेक्ट को जानने के लिए ट्रेनिंग लेन है और यहां का पॉपुलिशन 6.27 क्रोड है और इसका जोग्रोफिकल एरिया ऐसा है जो वाटर लेंड से लगता है मतलब यह आपको पता ही होगा कि यह वाला जो एरिया है आपका यह एरिया जो अरब सागर से टच हो रहा है नरबदा नदी यहां की प्रमुक नदियों में से एक नदी है एक सहर है जिसका नाम सूरत सहर है जो बहुत important है यह सूरत सहर है जो तापती नदी के किनारे पढ़ता है यह भी आपको जरूर पता होना चाहिए ठीक है ना हर्याना के किस छेत्र में बनाया जा रहा है हर्याना के कोंसे छेत्र में बनाया जा रहा है तो इसका सही अंसुर रहेगा राखी गडी दुनिया का सबसे बड़ा जो है न म्यूजियम बनाया जा रहा है इसकी अभी रिसेंट गोशना हुई है हडपा कल्चरिन हर्याना यूँ कहिएगा वैसे सबसे बड़ा ये तो साइट है ये आप लोगों को अच्छे से पता है दिल्ली से लगबग 150 किलोमेटर के दूरी पे ठीक है ना थोड़ा जादा पड़ेगा 150-170 के आसपास पड़ेगा 70-80 के आसपास है चलो खैर इसके अलावा राकी गड़ी का इतिहास तो आपको पता ही है और उसके अलावा जो है ना 1998 से 2021 के बीस डॉक्टर अमरेंदर नात के नेतरतों में यहां पे खुदाई की गई थी 1998 से लेकर अब तक 56 कंकाल मिल गए हैं जिन पर DNA की ट्रेनिंग अल्रेडी परसेक्षन हो यहां पे चल ले रहे हैं प्रोपेसर वसन सिंदे के मताबिक राखी गड़ी में पाई गई सब्वेत्था 5500 से पचपन सो साल इसा पुरो की है जबकि मोहन जोदरों में पाई गई लगबग 4000 इसा पुरो मानी गई है मोहन जोदरों का चेतर तो लगबग 300 हेक्टेर का था लेकिन यह तो 500 हेक्टेर से भी जादा का एरिया है ठीक है और हर्याना सरकार ने हाली में चंदीगड एएरपोर्ट तक सुरू की है पोड कार सेवा और इसकी गोश्टा तो कर दी पर इसमें कितना खर्चा आएगा तो इसपे 231 करोड का आएगा आपके मास्टर जीतने महान है कि चारों के चारों आप्शन सेम रख दिये हैं पर कोई बात नहीं आप याद रख लेना 231 करोड रुपे का जो ना इसपे खर्चा आएगा ये होती है पोड टैक्सी इस टाइप की आपकी ठीक है ना तो बड़ी चोटी सी डुगडुगी सी होती है छे यातरी इसके अंदर बैठ सकते हैं आपके और इसको बनाने के लिए ये पोड टैक्सी सेवा जो ना स्टार्ट की जा रही है ये याद रखना आप लोग। महिला हेल्पलाइन फायर ब्रिगेड सर्विसोस को तो पहले ही यहां से जोड़ा जा चुका है यूनिवर्सल नंबर कर दिया आपको पता होगा 12 जुलाई 2021 को ये स्टार्ट किया गया था महिला हेल्पलाइन नंबर 1000 क्यान में हुआ इसके अलावा ट्रैफिक हेल्पलाइन से दी जा रही है सभी 42 फिल्ड की साइट है उनको स्टैटिक रेडियो स्टेशन के स्टापना करके काम पूरा कर लिया गया है तो एक सेंटरलाइज नंबर हो जाएगा 112 ठीक है तो ये पॉइंट को आपको याद रखना है पिछले 13 महिनों में डायल 112 पर 61,000,000,000 कोल आ खर्चा कोन सरकार उठाती है केंदर सरकार, राज्य सरकार, केंदर सरकार और राज्य दोनों ही इनमें से कोई नहीं बताइए विस्तार से कल फिर हाजिर होता हूँ लेटस्ट अप्डेट के साथ में अब तक ख्याल रखिएगा आप लो और स्टार आईक्यू चैनल को सब् शेर जरूर करना धन्यवाद